बुधवार शाम से ही तेज बारिश देखने को मिल रही है और इस भारी बरसात से कई जगह सड़कें जलमग्न हो गई। इसके अलावा मौसम खराब होने की वजह से कई फ्लाइट भी डाइवर्ट की गई हैं। यही नहीं, आज भी मौसम विभाग ने ऐसे ही मौसम का अनुमान लगाया। मौसम विभाग ने आज Mumbai में बारिश का रेड अलर्ट जारी किया है। ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि अगले दो दिनों तक कई हिस्सों में बेहद भारी बारिश होने के आसार हैं, जिसकी वजह से बीएमसी ने आज Mumbai के सभी स्कूल कॉलेज बंद करने के आदेश भी दिए हैं। तो बारिश आफत तो लगातार बनी हुई है और आने वाले दो दिन में भारी बारिश देखेंगे, जिसके लिए अलग-अलग जगह पर अलग-अलग अलर्ट भी जारी कर दिए गए हैं। सड़कें आप देख रहे हैं किस तरह से जलमग्न हैं, सब जगह पानी ही पानी है और आने वाले दो दिनों में और ज़्यादा बारिश होगी, राहत मिलती हुई नज़र नहीं आएगी। तो ये माना जा सकता है कि अब भी राहत लोगों को मिलती नज़र नहीं आ रही है। और अंधेरी पूर्व सिप्स के पास महिला काम से घर जा रही थी और तेज बारिश हो रही थी, रास्ते में पानी भरा था, उसी सड़क के बीच में ओपन गटर था। महिला अचानक नाले में गिर गई। घटना की जानकारी मिलते ही फायर ब्रिगेड की टीम घटनास्थल पर पहुंची, महिला की तलाश शुरू की। देर रात को महिला का शव मेन होल से निकाला गया। महिला का नाम विमल अप्पाशा गायकवाड़ बताया जा रहा है। घटना के बाद एक बार फिर Mumbai महानगर पालिका पर सवाल खड़े हो रहे हैं। Mumbai महानगर पालिका की बड़ी लापरवाही के कारण इस महिला की मृत्यु हो गई, इस तरह के आरोप लगाए जा रहे हैं। तो वहीं मूसलाधार बारिश का भारी असर लोकल ट्रेन पर भी देखने को मिला। कुर्ला, भांडुप और विक्रोली में रेल की पटरियां पानी में डूबी दिखी, जिससे सेंट्रल रेलवे लाइन कई घंटों तक प्रभावित रही। Mumbai के घाटकोपर में जोरदार बारिश के बाद आप देखिए कैसी तस्वीर बन गई है। लोकल ट्रेन यहां पर ठप हो चुकी है, लोग परेशान हो रहे हैं, भारी संख्या में लोग यहां पर जमा हैं, अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं कि कब आखिर हम निकलेंगे, ये ट्रेन शुरू होगी, स्थितियां आखिर कब ठीक होंगी। तो बड़ी संख्या में यात्री रेलवे स्टेशनों पर फंसे नजर आए, इतनी ज्यादा भीड़ देखी गई। और।